सावन का महीना चल रहा है तो सावन में त्यौहार आते ही है, रक्षाबंधन आती है, तीज त्यौहार आते हैं, तो घेवर बनाते हैं। तो घेवर के ऊपर रबड़ी लगाई जाती है, बहुत अच्छी लगती है। वो रबड़ी कैसे बनाते हैं वो तरीका देखेंगे। नमस्कार, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम रबड़ी बनाएंगे। वो मीठी रबड़ी होती है, बहुत टेस्टी लगती है। आप घेवर के ऊपर भी लगा के एंजॉय कर सकते हो, ऐसे भी खाओगे तो बहुत अच्छी लगती है। एक गिलास दूध लेंगे, उसको अच्छे से गर्म करेंगे और थोड़ा कम होने तक उसको उबालते रहेंगे। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो दूध की क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हो। दूध अच्छे से उबल जाए और आधा रह जाए तब तक उबालना है। और जल्दी बनाने के लिए आप इसमें खोया भी डाल सकते हो। मैं इसमें खोया डाल रही हूँ, उसका टुकड़ा टुकड़ा कर लिया मैंने और वो डाल देंगे खोया और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स होने के बाद में दो तीन मिनट तक इसको और पकाएंगे ताकि ये हल्का गाढ़ा और हो जाए। बहुत जल्दी बन के तैयार होती है। अगर आपको खोया नहीं डालना है यानी मावा नहीं डालना है तो आप उसको दूध की क्वांटिटी ज़्यादा ले लेना और दूध एक चौथाई रहने तक उबालते जाना है। और ये हमारी रबड़ी बन के तैयार हो गई है। अभी इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने पसंद से कम ज़्यादा भी डाल सकते हो। मैं दो चम्मच डाल रही हूँ, छोटी चम्मच। और चीनी को मिक्स कर लेंगे। और भी इसमें अच्छा फ्लेवर लाने के लिए इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे आधी छोटी चम्मच। आप इसमें केसर भी डाल सकते हो। मैं इसको घेवर के ऊपर लगाने के लिए बना रही हूँ। आप अगर इसको ऐसे ही खाने के लिए बना रहे हो तो आप इसमें केसर भी डाल सकते हो और खोया और भी ज़्यादा क्वांटिटी में डाल सकते हो, ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हो। अभी हमारी रबड़ी ठंडी हो गई है, अलग कटोरी में निकाल लिया मैंने। ये इसी तरीके से आप रबड़ी बनाइए और एंजॉय करिए। ये रबड़ी को आप ऐसे भी खा सकते हो, बहुत अच्छी लगती है। लेकिन मैंने घेवर के ऊपर लगाने के लिए बनाया है ये रबड़ी, तो मैं घेवर के ऊपर लगा के ही बताऊंगी। मैंने घेवर बनाया है, मेरे चैनल पे घेवर का वीडियो भी आने वाला है, आप ज़रूर देखना। और ये देखो, इस तरीके से घेवर के ऊपर ये रबड़ी लगा लेना है, बहुत टेस्टी लगते हैं घेवर। आप अपने पसंद से कम ज़्यादा क्वांटिटी में घेवर के ऊपर रबड़ी लगा के एंजॉय कर सकते हो। लेकिन आज तक आपने ये रबड़ी वाले घेवर नहीं खाए हैं तो अब की बार घेवर के ऊपर रबड़ी लगा के ज़रूर एंजॉय करना, बहुत टेस्टी लगते हैं। और आप तो उंगलियां चाटते रह जाओगे। और आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। और वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना। और चैनल पे नए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन भी दबाइए। और मिलते हैं ऐसे ही नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।